करनाल पुलिस ने नव वर्ष पर शेहर भर में सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए पुक्ता इंतजाम किये इस मोके पर एसपी सुरेंदर सिंग भोरिया ने जीले वास्यों को नव वर्ष की शुब कामनाई देते हुए अपराद मुक्त करनाल बनाने की बात कही उन्होंने किसी भी परकार की कोई रुकावट उत्पन ना करें इस अफसर पर जीला पुलिस द्वारा सुरक्षा के पुक्ता इंतजाम किये गए हैं यदि कोई व्यक्ति हुर्दंग बाजी और शोरगुल करके किसी भी परकार से कानून व्यवस्था या शान्ती व्यवस्था को कोशिश करेगा तो उसके खिलाव सक्तकारेवाही की जाएगी एस पी सुरेंदर सिंग भोरिया ने कहा कि इस परकार के अफसरों पर शान्ती एवं कानून व्यवस्था बनाए रखना पुलिस की एहम जिमेवारी है आमजन के हर्शों उलास में किसी परकार का व्यवधान उ इंतजाम करें रातरी के समय अपने अपने शेतर में मुख्य स्थानों पर नाका बंदी कर शराब पी कर वहां चलाने वाले चालकों को एलको सेंटर द्वारा चेक करें सबसे पहले तो मैं करनाल पुलिस की और से सभी करनाल वासियों को नम वर्ष की बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ जहां तक आज शाम को जो और रात को काफी जगह है जो सेलिब्रेशन्स होंगी नियू अरिव को लेके तो उसके लिए सुरक्षा के पुक्ता हिजाम किये गए है सभी जो परिवार अपने परिवार सहित अपना सेलिब्रेट करें लेकिन हुलडबाजी और हुडदंग बाजी बिल्कुल भी बरदाश नहीं की जाएगी एक डिटेल्ट प्रोग्राम भी हमने सेक्योटी बरांसे इसके बारे में जारी करवाया है कुछ थोड़ी जो पॉपुलर जगह है उसमें नाकाबंदी है आसपास कुछ हमने पीसे राइडर लगाए है उसके साथ पेट्रोलिंग जूटी लगाई है और एडिशनल फोर्स को भी जहां कुछ थाने ऐसे हैं जिनकी एरिया में पब और होटल रेस्टोनेंट जादा है उनको एक्स्टा फोर्स भी दे गई है यह तो रात देर रात जब तक डिपेंडिंग ओन दी सिचुएशन जब तक चलती है सेलिबरेशन हर बार की तरह इस बार भी किया जाए है जो भी हुड़दंग बाजी करेगा उसका अच्छा इलाज किया जाएगा अच्छा इसे ही लेटेस कोबरे पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख शेर और सब्सक्राइब करें